तो वेलकम आप सभी के अपने चैनल SKM फिर से स्वागत है। Very very most important video आपके लिए होने वाली है। इस वीडियो में देखिए हम क्या पढ़ने वाले हैं, आपको अच्छी तरीके से बताएंगे और समझाने का प्रयास करेंगे। देखिए ट्रांसफार्मर ऐसी चीज़ है मेरे प्यारे आपको पूरे सिलेबस में से एक प्रश्न आपको जरूर आएगा कि ट्रांसफार्मर क्या होता है, और आपकी ये लॉन्ग आंसर में आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आएगा, ठीक है। तो चलिए SKM study ऐप है आपको, ठीक है, जहां पर आपको 95% दिलाएगा आपका क्या, इसमें देखिए पढ़ाई कराई जाएगी, ट्रांसफार्मर टॉपिक है आपका। देखिए तो यहाँ पे चलिए आगे हम आपको बताते हैं, अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास करें ट्रांसफार्मर होता क्या है, पूरी इसकी डिटेल बताएंगे, बस आप हमारे साथ बने रहिए। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आपको सारी चीज़ें क्लियर करके जाएंगे और ट्रांसफार्मर को आज ऐसा बता देंगे कि आपको कभी भी भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो एक चैनल और आपका है हाई लेवल स्टडी, वहाँ पे जाकर भी चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है। चलिए देखते हैं ट्रांसफार्मर क्या होता है। यह जो यंत्र, वो ऐसा यंत्र जिसे दी गई फ्रिक्वेंसी, यानी कि फ्रिक्वेंसी यानी कि क्या होता है एफ, ठीक है, यानी कि ऐसा यंत्र जिसे दी गई फ्रिक्वेंसी और पावर में, ठीक है, फ्रिक्वेंसी और पावर में बदलाव किए बिना, यानी कि ऐसा यंत्र जिसमें अगर हम क्या देते हैं, फ्रिक्वेंसी और पावर में अगर हम उसको सप्लाई देंगे, सप्लाई देंगे यानी वोल्टेज देंगे, तो वो उसके फ्रिक्वेंसी में और उसके पावर में बिना बदलाव किए वोल्टेज को कम या ज़्यादा करके देता है, ठीक है। अगर हम किसी ट्रांसफार्मर को पावर देंगे तो उसकी फ्रिक्वेंसी और पावर में बदलाव किए बिना वह क्या देता है, वोल्टेज को कम या ज़्यादा करके देता है। उस स्थिर यंत्र को, उस स्थिर यंत्र को क्या कहेंगे, यह एक स्टैटिक डिवाइस है, आपको पहले से ही समझा दे रहे हैं, ठीक है। देखिए करके देता है, उस स्थिर यंत्र को ट्रांसफार्मर कहा जाता है, ठीक है। ट्रांसफार्मर के जरिए एक सर्किट की फ्रिक्वेंसी और पावर कायम रखकर, ट्रांसफार्मर के जरिए एक सर्किट की फ्रिक्वेंसी और पावर कायम रखकर दूसरे सर्किट में स्थानांतरित किया जाता है। क्या, दूसरे सर्किट में क्या किया जाता है, स्थानांतरित किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलिए, आगे क्या है, ट्रांसफार्मर की आवश्यकता क्यों होती है। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि हमें ट्रांसफार्मर की उपयोगिता क्यों आई, आखिर में हम ट्रांसफार्मर को क्यों उपयोग में लाते हैं, ठीक है। तो सिंगल फेज सप्लाई से ज़्यादा फायदे थ्री फेज सप्लाई में होते हैं। पहला बात तो यही है कि सिंगल फेज सप्लाई से ज़्यादा फायदे थ्री फेज सप्लाई में होते हैं, इसलिए आजकल थ्री फेज सप्लाई सिस्टम का जनरेशन, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि बिजली को बनाने, बिजली को एक जगह से दूसरी जगह भेजने, जिसे हम क्या कहते हैं, ट्रांसमिशन कहते हैं, और डिस्ट्रीब्यूशन यानी बिजली को गांवों तक वितरण करना, घर घर में देना, क्या कहलाता है, डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है, किया जाता है। तो इस सप्लाई सिस्टम को अधिक कार्यक्षम बनाने के लिए भारतीय मानक संस्थान ने हर एक पड़ाव के लिए एक मानक वोल्टेज निश्चित किया। क्या एक मानक वोल्टेज निश्चित किया है? इसका मतलब क्या होता है कि एक मानक वोल्टेज निश्चित किया है। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे आप डिस्ट्रीब्यूशन के लिए यूज करते हैं तो उसके लिए एक वोल्टेज निश्चित है 440 वोल्ट, ठीक है। आप घरों में टीवी पंखा के लिए यूज करते हैं 220 वोल्ट। अगर हमें लाइन को ट्रांसमिशन करना हो तो उसको केवी में करते हैं 33 केवी, छियासठ केवी। तो ये सारी चीज़ें हैं आपके लिए जानना, ठीक है। चलिए, जिसमें हम ट्रांसफार्मर का ही उपयोग करते हैं। जैसे हम क्या करते हैं, एक आपका स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है, एक ऑटो ट्रांसफार्मर होता है। बहुत प्रकार का ट्रांसफार्मर आपको देखने को मिलेंगे। जिसमें क्या होता है, स्टेप अप का मतलब क्या होता है कि जहाँ पर लाइट को हम, यानी जो वोल्टेज है, वोल्टेज को कम वोल्टेज से अधिक वोल्टेज जहाँ भेजना होता है, यानी कि इसका जन, प्रयोग जनरली हम क्या करते हैं, ट्रांसमिशन में करते हैं। जब हम आ, हमारी जो जनरेशन होती है वहाँ से अगर अधिक वोल्टेज को, ठीक है, अगर कहीं पर भेजना होता है तो वहाँ पर हम क्या करते हैं कि उसको हाई वोल्टेज कर करके भेजते हैं, करंट को कम करके वोल्टेज को हाई करके एक जगह दूसरी जगह भेजते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, स्टेप अप ट्रांसफार्मर कहते हैं, ठीक है। ट्रांसफार्मर जो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सेल्फ अथवा म्यूचुअल इंडक्शन तत्व के अनुसार कार्य करता है। किसके? जो ट्रांसफार्मर होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सेल्फ अथवा म्यूचुअल इंडक्शन तत्व के अनुसार कार्य करता है। अन्योन्य प्रेरण, इसे हम म्यूचुअल इंडक्शन की म्यूचुअल इंडक्शन की बात करेंगे तो इसे हम क्या कहते हैं, अन्योन्य प्रेरण कहते हैं, ठीक है। चलिए आपसे क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है कि हम ट्रांसफार्मर में डीसी सप्लाई क्यों नहीं देते हैं, इसका कारण बताइए। सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि हम ट्रांसफार्मर में डीसी सप्लाई क्यों नहीं देते हैं, ठीक। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा इसका आंसर, तो हम अगली वीडियो में इसका मेंशन करेंगे। ये आपके सोचने पर है कि क्यों नहीं देते हैं, ठीक है। आप लोग इसका कारण लिखकर भेजेंगे, ठीक है, सभी लोग। चलिए, मतलब जब किसी बदलते चुंबकीय क्षेत्र में कोई दूसरी कॉइल स्थिर रखी जाती है तब वह क्या होती है, बदलती चुंबकीय रेखाएं स्थिर कॉइल के कंडक्टर की वजह से फट जाती हैं, क्या कर जाती है, कट जाती हैं, और इस वजह से फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के तत्व के अनुसार स्थिर रखी कॉइल में ईएमएफ निर्माण होता है। क्या ईएमएफ निर्माण होता है, ठीक है। चलिए आगे चलिए, कोर यह क्या होता है कि ट्रांसफार्मर का कोर क्या होता है, ठीक है। यह अंग्रेजी के L type, E type, I type अथवा आयताकृति आकार के स्टेपिंग से बना होता है। क्या स्टेपिंग से बना होता है। यह स्टेपिंग सिलिकॉन स्टील के point three five M M से पॉइंट फाइव एम एम जितनी मोटी बनी होती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
इस तरह की अनेकों स्टेपिंग्स आपस में एक दूसरे से इंसुलेटेड करके लैमिनेटेड कोर बनाया जाता है, ठीक है। कोर बनाने के लिए सिलिकॉन स्टील का उपयोग, किसका? सिलिकॉन स्टील का उपयोग किया जाता है, क्योंकि इससे हिस्टेरिसिस लॉस कम होता है और कोई लैमिनेटेड बनाने से ईडी करंट लॉस कम होता है। क्या होता है? ईडी करंट लॉस कम होता है, ठीक है। चलिए अब ट्रांसफार्मर वाइंडिंग्स की बात करेंगे, जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए प्राइमरी वाइंडिंग, यहाँ पे है सेकेंडरी वाइंडिंग, ठीक है। तो चलिए ये क्या है, एन है, ये क्या है हमारे, देखिए जब हम क्या करते हैं, हम अभी आपको समझाएंगे कि हमारा ट्रांसफार्मर स्टेप डाउन कब होता है, स्टेप अप कब होता है, ठीक है। अगर हम क्या करेंगे, देखिए अगर इस तरफ क्या करेंगे, प्राइमरी वाइंडिंग में कॉइल की संख्या कम रहेगी, ठीक है, कॉइल की संख्या कम रहेगी और इधर कॉइल की संख्या ज़्यादा रहेगी, तो अब क्या बनेगा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर बनेगा, ठीक है। अगर इस तरफ कॉइल की संख्या ज़्यादा रहेगी, इस तरफ टर्न की संख्या क्या रहेगी, कम रहेगी, तो वहाँ पर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर बनेगा, ठीक। चलिए अब देखिए ट्रांसफार्मर पर कोर से इंसुलेटेड करके, क्या ट्रांसफार्मर पर कोर से इंसुलेटेड करके प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग की जाती है। क्या प्राइमरी एवं सेकेंडरी वाइंडिंग की जाती है। जिस वाइंडिंग को सप्लाई दिया जाता है, क्या सप्लाई दिया जाता है, उसे प्राइमरी वाइंडिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है, उसे प्राइमरी वाइंडिंग कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए जिस वाइंडिंग से लोड के लिए, क्या जिस वाइंडिंग से लोड के लिए सप्लाई लिया जाता है, किसके लिए, लोड के लिए सप्लाई लिया जाता है, उसे सेकेंडरी वाइंडिंग कहा जाता है, ठीक है। क्या कहते हैं, जिस वाइंडिंग से लोड के लिए सप्लाई लिया जाता है उसे क्या कहते हैं, सेकेंडरी वाइंडिंग कहा जाता है, ठीक। चलिए आगे आपको बताते हैं। अब देखिए ट्रांसफार्मर की कार्य पद्धति के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर कैसे काम करता है इसके बारे में आपको बताते हैं। जब ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग में एसी सप्लाई दी जाती है, यहाँ ध्यान देने वाली बात है, सप्लाई कौन सी होगी हमारी, एसी होगी। कभी भी आप इसमें डीसी सप्लाई नहीं देंगे। इसका आंसर आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, क्यों नहीं देते हैं, ठीक। जब प्राइमरी वाइंडिंग में चारों ओर बदलती चुंबकीय रेखाएं निर्माण होती हैं तो चुंबकीय रेखाएं बदलती होने के कारण स्थिर कंडक्टर से क्या होती हैं, कट जाती हैं और प्राइमरी वाइंडिंग में सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ का निर्माण होता है। प्राइमरी वाइंडिंग से एसी करंट का बहाव होता है, क्या एसी करंट का बहाव होता है। इस वजह से प्राइमरी वाइंडिंग के चारों ओर बदलते फ्लक्स निर्माण होते हैं, क्या बदलते फ्लक्स निर्माण होते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे क्या होगा, प्राइमरी फ्लक्स कोर के माध्यम से बहकर सेकेंडरी वाइंडिंग तक पहुंचती हैं। फ्लक्स और फ्लक्स और सेकेंडरी वाइंडिंग के टर्न के बीच कटिंग एक्शन होकर सेकेंडरी वाइंडिंग में म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ निर्माण होता है। क्या? म्यूचुअल इंड्यूस्ड ईएमएफ निर्माण होता है। फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के दूसरे नियम के अनुसार निर्माण होने वाला इंड्यूस्ड ईएमएफ वाइंडिंग के टर्न के सम अनुपात होता है। क्या? वाइंडिंग के टर्न के सम अनुपात होता है। ठीक, अब देखिए इसका मतलब क्या है कि वाइंडिंग में जितने ज़्यादा टर्न्स होंगे, वाइंडिंग में जितने ज़्यादा टर्न्स होंगे उतनी ही कटिंग एक्शन ज़्यादा होकर स्टैटिक ईएमएफ निर्माण होता है। ठीक है, उतनी ही कटिंग एक्शन ज़्यादा होकर स्टैटिक ईएमएफ निर्माण होता है। ठीक है, आगे चलिए, जब सेकेंडरी वाइंडिंग को लोड से जोड़ा जाता है, किससे? जब सेकेंडरी वाइंडिंग को लोड से जोड़ा जाता है तब सेकेंडरी का सर्किट पूरा होकर, सेकेंडरी का जो सर्किट है वो पूरा होकर वाइंडिंग से करंट फ्लो होने लगता है। क्या? वाइंडिंग से करंट फ्लो होने लगता है और इस तरह लोड को इलेक्ट्रिक पावर प्रदान की जाती है। क्या? इलेक्ट्रिक पावर प्रदान की जाती है। इस प्रकार ट्रांसफार्मर काम करता है। ठीक है, इस प्रकार से हमारा जो ट्रांसफार्मर है काम करता है। ठीक है, आगे चलिए, आगे क्या है हमारा ट्रांसफार्मर के प्रकार। पहला प्रकार क्या है? कोर टाइप ट्रांसफार्मर, दूसरा सेल टाइप ट्रांसफार्मर, तीसरा वेरी टाइप ट्रांसफार्मर। ठीक है, चलिए आगे देखिए, वोल्टेज के आधार पर, क्या वोल्टेज के आधार पर कितने प्रकार के ट्रांसफार्मर, रचना के आधार पर, पहला क्या था? रचना के आधार पर कंस्ट्रक्शन जिसे कहते हैं। ठीक है, दूसरा क्या था हमारा? वोल्टेज के आधार पर। ठीक है, तो स्टेप अप स्टेप डाउन। ठीक, तो आपके ये पूरे ट्रांसफार्मर था जो very very most important topic है आपके लिए। ठीक है, यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जो, जो हमारा कंस्ट्रक्शन के आधार पर जो ट्रांसफार्मर है कितने टाइप का, एक कोर टाइप का, एक सेल टाइप का, एक वेरी टाइप का होता है। इनके अलग अलग रूप भी हैं और इसको आगे आप लोग पढ़ें जब हायर एजुकेशन में जाएंगे तो जैसे बीटेक, पॉलिटेक्निक, ये सब सारी चीज़ें आईटीआई करेंगे तो वहाँ पर ये ट्रांसफार्मर आपको मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको थोड़ी ही चीज़ें दी जाती हैं बारह में, लेकिन आगे जाएंगे तो आपको पढ़ना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए क्या दिया था, वोल्टेज के आधार पर क्या दिया था, स्टेप अप और स्टेप डाउन। तो आगे आपका आएगा एक ऑटो ट्रांसफार्मर होता है जो कि स्टेप अप करने का भी काम करता है, स्टेप डाउन करने का भी ट्रांसफार्मर होता है। तो ये आगे आपको पढ़ने को मिलेगा, जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें थी इसमें हमने बता दिया। तो इसमें आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।